तुम से मेरी हर सुबह, तुम से मेरी हर सामे, तुम से बस्ते राही रहो तुम से मेरी हर सुबह, तुम से मेरी हर सामे, तुम से बस्ते राही रहो मेरे हर या है एड़ो फ्रेंड्स मैं हूँ आपका दोस्त और आपका होस्त अनुपम कुमार और आप सब का स्वागत करता हूँ अपने इस यूट्यूब शानल जिसका नाम है अनुपम भारत जैसा कि दोस्तो कल डे 5 था और करिब डे 4 से ही काफी पेन बगर मसल्स में मसल्स और बॉड़ी पेन और सब कुछ हो रहा था लेकिन आज जैसा कि रेस्ट अब है और आज तो बिल्कुल भी जैसे पूरी बॉड़ी चोक हो गई है कमर वेस्ट अपका मसल्स बाइसेप्स पैर सब पुछ ऐसा लग रहा है मतलब सीधी चड़ तो जाओ आराम से लेकिन उतरने में बहुत प्रॉप्ल हो रहा है सारे मसल्स जो ब्रेक होने थे जो मसल्स ब्रेक हो रहे हैं और ब्रेक हो रहे हैं तो जुड़ेंगे भी और सो यह प्रोसेस है सब कुछ जानता है कि एकसरसाइज जब भी आप स्टार्ट करते हो तो आफ्टर 3-4 डेज 2-10 डेज यासा चलता रहता है लेकिन ज्यादा रेस् बाए था कुछ वो क्रंचेज-10-10-4 सेट किया उसमें भी हाल बहाल हो गए तो आज है रेस्ट डेज जैसा कि कर जाता है अब मसल्स ब्रेक हो रहे हैं पैन हैं वो पैन नहीं यह पैन वलकुल एक पैन के पैन जासे मैंने बनाटाया था सब्सक्राइब हो रही रहा है उसका मतलब कि आप इस तरह का पैन हो रहा है यह हो रहा है इसका मतलब कि आप सही डायरेक्षन में आलगे बढ़ रहे हो कि अभी तक सब सही चल रहे हैं और देखिय रिजर्ट वागरा लोग बुलते हैं कि रिजर्ट कुछ हुआ खुछ इतना जल्दी यह पता चलता हूं वी पता हूं ग्रीकों टीन सार्ञिस्स थो बना हूआ है मसल्स पेट बाहे है मसल्स टूटेंगे तूट करके बिखरने की भी न अपनी एक खुबसूरती होती है जब कुछी चीज तूटता है न तो चीज़े होती है या तो आप वो कुछ भी बन सकता है या फिर कुछ भी ने अब यह आपके माइन और सूल पर डिपेंड करता है कि आप कंस्ट्रक्टिव फेज वाले बंदे हो या फिर डिस्ट्रक्टिव फेज वाले अगर आप कंस्ट्रक्टिव हो तो तूटने के बाद भी आप उससे कुछ और बहतर बना सकते है और अगर आप डिस्ट्रक्टिव हो तो फिर तो आ में इंप्लिमेंट होता है वैसे ही हमारे बॉड़ी मसल्स पर भी यही वर्क करता है कि पहले इधर उदर बिखरा पड़ा था रैंडम ली जुड़ा पड़ा था अब ब्रेक हो गया अब आप इसे चाहो तो चाहिए उसे आप बाइशप्स बना लो ट्राइशप्स बना लो य कि उद्हाज करता है अब फिलाल मंत बाइब के यह मुद्धार शलंगता क्यों चुब्स आप वह तो जिर्जक्स बना रात है कि ऊफ़िए बरी तो सोचे सब्सक्रा पार मेरे बिख एक्जाम के डेट अनाउंस हो गई अब मैं यह सोच ला था कि मैं exercise करूँ वीडियो गना हूँ या फिर पढ़ाई करूँ तो ऐसा कुछ भी नहीं है अगर आप चाहो अगर आप सच में अगर hardware किसी हो करते हैं सब कुछ ऐसा नहीं है कि बस एक ही चीज में लगे पड़े हैं और सब को चलता रहता है है चुकि पढ़ाई भी ज़रूरी है तो आप चाहो तो इसको आराम से मैनेज कर सकते हो अगर ठीक है आप 8 गंटे अगर पढ़ाई को दे रहे थे तो उसमें से 2 गंटे exercise को दे रहे हो अब जो दो गंटे exercise आप करोगे चुकि बाड़ी को आधित है तो वह भी चलता रहेगा तो चले दोस्तों फिर मिलते हैं कल से अपने रूटीन पर और भी सोचूंगा कुछ नया अच्छा कुछ और भी exercise में देख रहा हूं रिसर्च कर रहा हूं जिससे थोड़ा यह जैसे यहां की fat है यह side fat यह बहुत ज्यादा है बहुत ज्यादा टा करना पड़ता है यह जो side का होता है यह सबसे ज्यादा problem होता है अब जैसे मैं plank करने मारा हूं कल पर सो कल से तो नहीं अभी बहुत ज्यादा पेन है कल तो regular exercise जो मैंने स्टार्ट किया था वही एक दो करूंगा crunch करूंगा और दो तीन दिन बाद से एक दो दिन के बाद से मै प्लैंक भी यूज़ करना सुरू कर दूंगा और उसको भी दिखाऊंगा मैं आप लोग के सामने कि कितना फाइदा हो रहा है सो hundred days की journey है इसे पूरा करना है और इस पूरी journey में अपने health को बहुत अच्छा develop कर लेना है अपने body physics को अच्छा करना है health को अच्छा करना है ता और वो जो comment dialogue है कि अगर अभी तक आपने subscribe नहीं किया है तो नीचे होगा लाल बटन और घंटे का bell icon जिससे आप दबा दीजिए जिससे notification पहले आ जाएगा अगर वीडियो पसंद आए तो like कीजिए comment कीजिए नहीं पसंद आए तो रहने दीजिए तो दोस्तों मेरी तो hundred days क की जर्नी है मैं तो इसे complete करना ही वाला हूँ अब आपको मेरे साथ अगर आप मेरा support करेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लएगा देखते रहिए keep watching hope you like the video God bless you all